प्यारे दोस्तों, आपका स्वागत है Diamond Reading channel में इंग्लिश सीखने के लिए। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो सबसे पहले मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि आपके लिए इस प्रकार का ढेर सारा कंटेंट लेकर के आने वाला हूँ। तो चलिए बिना देर किए उस कहानी को पढ़ना शुरू करते हैं और इंग्लिश सीखते हैं। दोस्तों, कहानी का टाइटल है the lion and the fox and the beasts. Beasts means होता है दोस्तों, लायन मीन्स होता है शेर, यहाँ पिक्चर में आप देख सकते हैं। फॉक्स मीन्स होता है लोमड़ी, ये पिक्चर में आप देख सकते हैं। एंड बीस्ट्स मीन्स होता है जानवरों, यानी कि लायन, शेर और फॉक्स यानी लोमड़ी और अनेक जानवरों की कहानी है। बीस्ट्स मीन्स होता है जानवरों। चलिए बिना देर के इस कहानी को पढ़ना शुरू करते हैं। बहुत रोमांचक कहानी है दोस्तों, तो कृपया आप इसके अंत तक वीडियो को देखिएगा। A lion was too old, a lion was too old and weak. क्या था? एक शेर टू ओल्ड यानी बहुत बूढ़ा और वीक मानी कमजोर था। क्या था दोस्तों? एक शेर बहुत बूढ़ा और कमजोर था। As he as he was unable to hunt, जैसे वह शिकार करने में, टू हंट, हंट मीन्स होता है दोस्तों शिकार करना, शिकार करने में अनएबल यानी असमर्थ हो गया था। जैसे ही वह शिकार करने में अनएबल यानी असमर्थ हो गया था या असमर्थ था, ही he thought of a plan, वह एक ये योजना के बारे में सोचा। He told the animals that he would die soon. He told the animals, वह जानवरों को टोल्ड यानी बताया या कहा, दैट यानी कि, ही वुड डाई सून, वह तुरंत डाई मर जाएगा। क्या हो जाएगा? वह सभी जानवरों को बोल दिया कि ही वुड डाई सून, वह तुरंत मर जाएगा। सून मीन्स होता है तुरंत दोस्तों, डाई मीन्स होता है मरना। वुड में जब पास्ट टेंस में प्रयोग किया जाता है तो उसका वुड का प्रयोग करते हैं गागे के लिए। They all felt bad and decided to visit him. क्या किए? दे ऑल फेल्ट बैड, वे सभी जो जानवर थे क्या किए? बुरा महसूस किए। फेल्ट यानी फील मीन्स होता है महसूस करना, फेल्ट यानी महसूस किए, बैड यानी बुरा। And decided to visit him, और क्या किया? उसके पास मिलने के लिए, क्या किया? उससे मिलने के लिए निर्णय लिया। डिसाइड मैंने क्या किया? निर्णय लिया उससे मिलने के लिए। विजिट मीन्स होता है दोस्तों मिलने के लिए। किससे? उससे, उस शेर से मिलने के लिए सभी जानवर ने क्या किया दोस्तों? निर्णय लिया। A goat went to the lion's cave. क्या किया दोस्तों? एक गोट यानी एक बकरी लायंस के गुफा में, केव मीन गुफा, लायंस मीन शेर, शेर के गुफा में वेंट यानी गए। Followed by a sheep and a calf. क्या किया दोस्तों? फॉलोड बाय, फॉलो मीन्स होता है अनुसरण करते हुए, किसका? एक बकरी का और एक काफ का पीछा पीछा करते हुए जो है बकरी लायन की गुफा में गया। ग्रेजुअली अक्सर या धीरे धीरे, ग्रेजुअली मीन्स होता है धीरे धीरे, द लायन रिकवर्ड। क्या किया? धीरे धीरे लायन जो है रिकवर्ड यानी बरामद किया जानवरों सबको। But the goat, sheep and calf were nowhere to be seen. लेकिन क्या हुआ दोस्तों? बट लेकिन बकरी, भेड़, सीप मीन्स होता है भेड़ एंड काफ मीन्स होता है बछड़ा, were nowhere to be seen, कहीं भी नहीं दिखने दिख रहा था, कहीं भी नहीं दिख रहा था। नाउ वेयर मीन्स होता है दोस्तों कहीं भी नहीं, कहीं भी नहीं दिख रहा था। आफ्टर ए फ्यू डेज, कुछ दिनों के बाद, he came out of his cave and saw a fox. क्या हुआ दोस्तों? He came out of his cave, वह जो है वो अपनी गुफा से आउट यानी बाहर, केम आउट यानी बाहर आया, and saw a fox, saw means होता है देखना, ये फॉक्स एक लोमड़ी को देखा, ये जो है शेर बाहर आया और एक लोमड़ी को देखा। He invited the fox in, क्या किया वह जो है अंदर में, इन माने अंदर में लोमड़ी को इनवाइटेड निमंत्रण किया। The clever fox replied, the clever means होता है चालाक लोमड़ी, रिप्लाइड जवाब दिया, your majesty, your majesty means होता है महाराज, I did want to visit you, मैं आपसे क्या हुआ, मैं आपसे मिलना चाहता था, मैं आपसे मिलना चाहता था। But I saw many hoof, hoof marks going in, लेकिन क्या हुआ, आई बट I saw, मैं देखा, many hoof marks going in, मैं क्या हुआ, बट I यानी मैं अंदर जाते हुए मेनी हुक मार्क्स बहुत सारे पैर के निशान को देखा। I saw none coming out, मैं आते हुए कोई निशान नहीं देखा, मैं आते हुए नहीं देखा। सो, इसीलिए I preferred not go in, इसीलिए मैं जो है प्रेफर्ड मैंने पसंद किया अंदर नहीं जाने का।
सेइंग दिस, यह कहते हुए, द फॉक्स रन अवे, क्या किया, यह कहते हुए, सेइंग दिस मीन्स होता है दोस्तों यह कहते हुए, द फॉक्स यानी लोमड़ी, रन अवे या रन अवे यानी भाग गया। The lion realised his trick had been discovered, lion को क्या हुआ, रियलाइज्ड हुआ, महसूस हुआ कि हिज ट्रिक, उसका जो, अ, ट्रिक था, ट्रिक यानी चाल जो है, हैड बीन डिस्कवर्ड, सबको पता चल गया है या खोज लिया गया है और जानवरों के द्वारा। इस कहानी का मोरल क्या है दोस्तों, learn from the mistakes of other, यानी कि क्या होना चाहिए, सीखना चाहिए दूसरों के मिस्टेक से, अदर मिस्टेक्स यानी दूसरे की गलतियों से सीखना चाहिए, जिस प्रकार लोमड़ी जो है दूसरे के गलतियों से सीखा। Thanks for watching my dear English learner.